अलो फ्रेंट्स एक बार भी आप सभी का मेरे यूटूब चैनल पर हर्दिक स्वागत है बारती रेल्वे स्टेशनों के दोनों साइट के स्टेशन बोर्ड पर समुन्दर तल से उचाई क्यों लिखा रहता है आज फ्रेंट्स इसी वी से पर हम इस चैनल पर बाग करेंगे फ्रेंट्स आप सभी न कभी न कभी ट्रेन से सपर कर रही होते हो तो आपने रेल्वे स्टेशन के दोनों साइट एक स्टेशन के बोर्ड पर समुन्दर तल से उचाई मीन साल लेवल, MSL जैसे की 300 मीटर, 420 मीटर आधी लिखा हुआ देखते हैं आप इस बारे में सोचते रहते हैं और कंफ्यूज हो जाते हैं आज हम आपको इस पहलू से अच्छी तरह से समझाते हैं आपकर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों को से जरूर करना हुआ प्रेंट्स मेरी हमेशा पोशिश रही है कि में रेल्वे से सम्मझेत हर प्रकार के वीडियो आपको हर्सम में उपलब करा सकूँ तो चलिए और चलते हैं प्रेंट्स बारते रेल्वे ट्रेंड के परिचालन को सुरुक्षा की दर्ष्टी से ठीक से चलाने के लिए ट्रेंड के ड्राइवर गार्ड या लाइनवेन करमचार्यों के लिए स्टेशन बोर्ड पर लिखा समंदर तल से उचाई आधि चन्न के द्वारा संकेत दिया ज नहीं था क्योंकि समंदर के पानी का लेवल बराबर रहता है और विश्वे के लिए समंदर से बहतर और दूसरा विकल नहीं था MSL में सी लेवल की मदद से गणना करना बहुत रही आसान होता है फ्रेंट्स अब में बिंदु पर आते हैं इस्टेशन बोर्ड पर लिखा समंदर तल से उचाई बिंदु को समझते हैं इसकी मदद से ट्रेन के उपर लगे बिजली के इतारों को एक समान उचाई देने के लिए इसका प्रियोग किया जाता है क्योंकि बिजली के इतार लोको मोटिव के पैंटों से बराबर टच होन चाहिए दूसरा है इसी सायन बोर्ड से ही ड्राइबर मोदे नेने लेता है कि इतने मिटर की चड़ाई चड़ने के लिए लोको मोटिव को कितनी पावर देने पड़ेगी अगर ट्रेन नीचे की तरफ जाएगी तो नीचे आते वक्त ड्राइबर को कितना फ्रियक्शन या आपको वीडियो प्रसंद आएगा अगर चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब जरू करना आपके जो अन्बो हुआ हमारे साथ शेयर करना तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में टेक क्यार